नमस्कार, आप आज पढ़ने वाले हैं Internet Explorer के बारे में। किसके बारे में पढ़ने वाले हैं? ध्यान से हमारी बात समझिए। Internet Explorer के बारे में बहुत ही चर्चित, बहुत ही पॉपुलर सर्च इंजन है और बहुत ही चर्चित वेब ब्राउजर है दोस्तों, क्योंकि आपको पता है कि सारे कंप्यूटर्स में यूज होने वाला हमारा Internet Explorer. आज हम किसकी डिटेल्स में पढ़ेंगे एक छोटे से वीडियो के माध्यम से। तो मैं ratnakar upadhyay, आप देख रहे हैं unique online guru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। देखिए मैं आपको बताऊं, जो Internet Explorer है आपको पता है कि सारे कंप्यूटर्स के लेफ्ट साइड में सबसे नीचे स्टार्ट बटन के बगल में Internet Explorer 100% रहता है, क्योंकि बाय डिफॉल्ट ऑपरेटिंग सिस्टम में मिलता है। कैसे मिलता है? बाय डिफॉल्ट ऑपरेटिंग सिस्टम में मिलता है, इसको हम डिलीट नहीं कर सकते हैं। This is a system software, you know very well what is system software, what is application software. For more information you can go in my playlist, then you can find it. Okay, हम आपकी बात कर रहे हैं Internet Explorer की। तो Internet Explorer जो होता है इसके ओरिजिनल ऑथर कौन है, मालिक कौन है भाई? जो Internet Explorer है इसका मालिक कौन है? तो इसका जो मालिक है वो है थॉमस रेडम। कौन है? थॉमस रेडम। इसका जो ओरिजिनल ऑथर है वो है थॉमस रेडम। ओके, यानी मतलब क्या हुआ कि जो इसका ओरिजिनल ऑथर है Internet Explorer का वो है Thomas Reddam, you know very well. अब अगर हम बात करें इसका डेवलपर कौन है, कौन क्या बात कर रहे हैं हम, डेवलपर की बात कर रहे हैं। तो इसका डेवलपर आप लोगों को पता है कि जो भी हम लोग ऑपरेटिंग सिस्टम माइक्रोसॉफ्ट का यूज करते हैं, जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम हम लोग किसका, माइक्रोसॉफ्ट का यूज करते हैं, तो सीधी सी बात है माइक्रोसॉफ्ट इतनी बड़ी कंपनी है तो इसका जो लॉन्च होगा, जो इसका डेवलपर होगा वो कौन है? माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन होगा। इसका डेवलपर जो है वो कौन है? माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन है, माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन। अब इतनी बड़ी कंपनी है तो दूसरे का सॉफ्टवेयर तो यूज नहीं करेगी, कॉमन सेंस वाली बात है। दूसरे का सॉफ्टवेयर तो यूज नहीं करेगी, यूज करेगी तो अपना सॉफ्टवेयर यूज करेगी। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन के नाम से जानते हैं, जिसने इसे लॉन्च किया है। अगर मैं बात करूं इसकी स्टेबल रिलीज की, हम इसको इनिशियल डेट कहते हैं। क्या कहते हैं? इनिशियल डेट कहते हैं। अब इनिशियल डेट क्या है आप लोगों को पता है, वो 1995 है, क्योंकि हमारा जो माइक्रोसॉफ्ट एक्सप्लोरर आया वो 1995 में आया, तो आपको बहुत अच्छे से पता है। इसमें प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कौन सा यूज हुआ था, अब आप लोगों को पता है कि सारी लैंग्वेज हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। आप लोगों को कुछ लैंग्वेज की इंफॉर्मेशन ऑलरेडी हमारी वीडियो में पड़ी हुई है, ठीक है, तो इसमें प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हमारा सी प्लस प्लस हुआ। You know very well what is C plus plus. For more information आप हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक है सी प्लस प्लस के, उस पर जाके पढ़ सकते हैं सी प्लस प्लस क्या होता है, सी लैंग्वेज क्या होता है। तो ऐसे ऐसे सारे हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों। अगर आप लोगों को कोई सुझाव देना हो, हम आशा करते हैं कि आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आई हो। आप लोगों को कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग कमेंट जरूर करें, हम आपके कमेंट का रिप्लाई देंगे। धन्यवाद दोस्तों।